अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? होप सो आप खैरियत से होंगे। स्टूडेंट, आज की ये फ़र्स्ट क्लास है, ठीक है, 1429 और 5405 की। और स्टार्ट से बिल्कुल शुरू करते हैं हम। हमारा फ़र्स्ट चैप्टर जो है वो है probability theory. Probability theory बहुत सीक्वेंस के साथ चलेंगे, ठीक है, दो से तीन क्लासेस में इसको ख़त्म कर देंगे हम, ठीक है। इस चैप्टर को हमने कवर करना है। मेन जो चीज़ें हैं इसमें वो हैं आपके पास रूल्स हैं, कुछ फार्मूलाज हैं, बस इतना सा काम है, ठीक है। और आप लोगों ने प्रोबेबिलिटी का नाम सुनते ही परेशान नहीं होना, ठीक है, और ना ही आप लोगों ने ना सोने की तैयारी करनी है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो सुन के ही ना नींद आ जाती है उनको। और पर्सनली अगर मैं अपना बताऊँ तो मेरा भी यही हाल है कि मैं भी जब प्रोबेबिलिटी का नाम सुनती हूँ तो मुझे भी नींद आ जाती है। ऐसा बोरिंग सा चैप्टर है ये, लेकिन कोई बात नहीं, करना तो है ना। मेन मेन चीज़ें करेंगे हम इसमें से, ठीक है। लास्ट टाइम जब मैंने स्टूडेंट्स को एग्ज़ाम्स की तैयारी करवाई थी तो उसमें मैंने बिल्कुल ये इसको सेपरेट कर दिया था कि हमने तो ये करना ही नहीं है, लेकिन अब ये है कि करना तो पड़ेगा ना, ठीक है। तो जो मेन चीज़ें हैं, मेन टॉपिक इसमें है, डिस्कस करते हैं वही। तो बच्चे स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास को, probability theory. सबसे पहले देख लेते हैं कि प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है। चलें लिखना शुरू करें मेरे साथ साथ आप लोग भी, ठीक है। प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट, ठीक है, हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, देखें आप लोग साथ साथ करेंगे तो कोई इशू नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि मैंने चैप्टर वन से लास्ट चैप्टर तक आप लोगों का ये पूरा कोर्स कवर करवाना है, तो बिल्कुल साथ साथ काम करना पड़ेगा आप लोगों को, तब जाके फिर आप लोग अपना कवर कर पाएंगे, ठीक है। एन नंबर ऑफ इवेंट, ठीक है, और डिवाइडेड बाय में क्या आएगा आपके पास, नंबर ऑफ सैंपल्स। अब देखें बच्चे, नंबर ऑफ इवेंट्स, अभी सिर्फ कुछ भी नहीं सोचें आप लोग, छोड़ दें सब कुछ सोचना, बस आप ये देखें कि मैं लिखवा क्या रही हूँ, ठीक है। प्रोबेबिलिटी का फार्मूला लिखवा रही हूँ जो नॉर्मली हम लोग यूज़ करते हैं, फाइंड करते हैं। तो अब देखें नंबर ऑफ़ इवेंट्स को हम दूसरी वर्डिंग में और क्या कह सकते हैं, फेवरेबल आउटकम्स बोल देते हैं, ठीक है, या नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम बोल देते हैं, कोई बात नहीं, लिख लेते हैं ना। नंबर ऑफ फेवरेबल पूरा नहीं लिख रही, और यहाँ पे आगे लिख देते हैं आउटकम्स, ठीक है, डिवाइडेड बाय में लिख देते हैं। अच्छा, अब नंबर ऑफ सैंपल्स जो हैं हमारे पास कितने सैंपल्स होंगे उनको लिख लेते हैं। यहाँ पे क्या लिखेंगे, नंबर ऑफ पॉसिबल सैंपल्स, ठीक है, नंबर ऑफ पॉसिबल सैंपल्स। ठीक, यहाँ तक होगी बात क्लियर। अच्छा, यहाँ पे इस फॉर्मूले को डिफ़ाइन करने से पहले हम क्या करते हैं, टाइप्स ऑफ इवेंट कर लेते हैं, ठीक है। कितने टाइप्स की इवेंट्स होते हैं इसमें, क्योंकि देखें हमें पता होना चाहिए इवेंट्स, हमने फार्मूला लिखा है तो उसमें हमें पता तो होना चाहिए ना इवेंट्स का, इसी को डिफ़ाइन करते हैं। चलें लिखें जी टाइप्स ऑफ इवेंट्स। कितने टाइप्स के होते हैं बच्चे। नंबर वन होता है आपके पास सर्टेन इवेंट, ठीक है। नंबर वन क्या है, सर्टेन इवेंट्स, और नंबर टू पे आपके पास होगा इम्पॉसिबल इवेंट्स। क्या होगा, इम्पॉसिबल इवेंट्स। दो किस्म के होते हैं इवेंट्स, ठीक है। एक होता है सर्टेन इवेंट्स और दूसरा क्या होता है, इम्पॉसिबल इवेंट्स। तो चलिए लिखें, सोचना नहीं है कि अभी हमारी बुक में तो ये लिखा हुआ है तो आप क्या लिखवा रही हैं, इस चीज़ को छोड़ने। इम्पॉसिबल इवेंट्स, यहाँ पे अब देखें बच्चे, इम्पॉसिबल और सर्टेन इवेंट्स में क्या डिफरेंस है। अभी इस वाले को लेके, इस फॉर्मूले को यूज़ करके जो मैंने आपको स्टार्ट में लिखवाया है, हम यहाँ पे इसको प्रूव करेंगे, ठीक है। तो बच्चे देखें, फॉर एग्जांपल हमने क्या किया है, एक कॉइन को टॉस किया है, ठीक है। लिख लें आ कॉइन टॉस्ड, इसको नंबर वन का नाम दे दें, ठीक है। अब देखें फाइंड हमने क्या करना है, प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है किसकी, हेड और टेल की, ठीक है। हेड की find the probability head tail, अभी छोड़ दें हेड एंड टेल, हेड और टेल, वो लंबा चक्कर है, छोड़ें उसको। देखें बच्चे, हमारे पास जो फार्मूला है पी ई का, ठीक है, किसकी इक्वल है। सबसे पहले मैंने आपको बताया था number of event divided by number of sample. अब देखें हेड आएगा या टेल आएगा, दोनों में से कोई एक ही आएगा ना, ठीक है। सैंपल हमारे पास कितने हैं, अब कॉइन है उसके दो सैंपल हैं, एक हेड है और एक टेल है। तो चलें पहले हम लिख लेते हैं पॉसिबल सैंपल्स कितने हैं हमारे पास, टू, ठीक है। अगर तो हम यहाँ पे हेड फाइंड करते हैं, प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड फाइंड करते हैं, ठीक है, तो हेड हमारे पास कितना आएगा, एक ही आएगा, ठीक है, एक आएगा ना प्रोबेबिलिटी। हमने इवेंट फाइंड करने हैं, तो आप सिंपल सी बात है कि दो उसके सैम्पल्स हैं, या तो हेड आएगा या फिर आपके पास क्या आएगा, टेल आएगा। तो चलें यहाँ पे आ गया आपका वन बाई टू, ठीक हो गया। नेक्स्ट अगर हम टेल की फाइंड करेंगे तो भी क्या होगा, सैम्पल्स ही टू हैं तो मतलब क्या आएगा, वन बाई टू ही आएगा। अच्छा, यहाँ पे तो हमने प्रोबेबिलिटी फाइंड कर ली है, ठीक है। अब देखते हैं सर्टेन इवेंट्स और इम्पॉसिबल इवेंट्स क्या होते हैं। तो बच्चे यहाँ पे आप लिखें टू, ये आपके पास क्या होगा, सर्टेन इवेंट्स हो जाएंगे। सिंपल, इसमें कुछ भी नहीं किया हमने, बस हमें पता था इवेंट्स का और प्रोबेबिलिटी हमने यहाँ से क्या की है, फाइंड कर ली है। अब टू में आप लिखें अ डाइस रोल्ड, ठीक है, अ डाइस रोल्ड, डाइस रोल्ड, एक डाइस रोल हुआ है। अच्छा, हमने क्या फाइंड करना है कि एक से लेकर छः तक के जो नंबर्स हैं उनकी प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है। कुछ ना कुछ तो आएगा ना। प्रोबेबिलिटी ऑफ, इसमें क्या find, what is the probability of numbers, कौन से, वन टू सिक्स, वन से सिक्स तक। अब देखें वन से सिक्स तक हमने फाइंड करना है, तो ये क्या है हमारे पास, वन से सिक्स क्या आएगा, रियल नंबर है हमारे पास, एक रियल नंबर है ना ये, वन से लेके सिक्स तक कौन से नंबर्स हैं हमारे पास, रियल नंबर हैं, ठीक है। देखें वन से सिक्स तक ये है प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट, ठीक है, फाइंड करनी है। वन से सिक्स तक नंबर आएगा तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी बच्चे हमारे पास, हंड्रेड परसेंट होगी, ठीक है। कैसे हंड्रेड परसेंट होगी, देखें हमने एक डाइस को रोल किया है, वन से लेके सिक्स तक हमने फाइंड करनी है कि, कि प्रोबेबिलिटी क्या होगी। वन से लेके सिक्स तक कोई ना कोई नंबर तो आएगा, ज़ाहिर बात है, वन आ सकता है, टू आ सकता है, थ्री आ सकता है, कुछ भी आ सकता है। तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी हमारे पास, वन हो जाएगी, ठीक है। कैसे वन होगी कि वन में से ये देखें सिक्स है ना, सिक्स नंबर है, उनमें से कोई एक तो आएगा ही आएगा, आएगा ना, तो फिर हमारे पास क्या होगी, प्रोबेबिलिटी वन हो जाएगी, ठीक है। बहुत सिंपल सा है ये, बिल्कुल स्टार्ट है। अब देखें अगर हम फाइंड करते हैं what is the probability of the number seven, seven अगर करें, ठीक है, तो पॉसिबल इवेंट्स उसी तरह सैम्पल्स हमारे पास कितने आएंगे, सिक्स हैं, ठीक है। तो सेवन आ सकता है इवेंट्स में? नहीं आ सकता ना, सेवन तो आ ही नहीं सकता। सेवन आ सकता है? नहीं आ सकता, इम्पॉसिबल है। टोटल नंबर ही हमारे पास सिक्स हैं, सैम्पल्स हैं, ठीक है, और उस पर नंबर कितने हैं, वन से लेके सिक्स तक हैं, तो सेवन आ सकता है? नहीं आ सकता। तो फिर इसकी जो प्रोबेबिलिटी आएगी वो कितना आएगी, ज़ीरो परसेंट आएगी, और ये हो जाएगा ज़ीरो। तो जो हमारे पास मैंने यहाँ पे आपको टाइप्स लिखवाई थी, जो इम्पॉसिबल इवेंट है जो हो ही नहीं सकता, ये आ जाएगा आपके पास इम्पॉसिबल, और ये आपके पास क्या आ जाएगा, सर्टेन इवेंट्स, ठीक है। यहाँ तक चीज़ क्लियर है। अब नेक्स्ट रूल्स की तरफ चलते हैं, हमारे जो प्रोबेबिलिटी के रूल्स हैं उनकी तरफ, ठीक है। सोना किसी ने भी नहीं है, पहले बता रही हूँ, नींद आएगी आप लोगों को लेकिन सोना नहीं है। रूल्स, अब दो रूल्स जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है, जो बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं, वो कौन से हैं। नंबर वन है आपके पास एडिशन रूल, ठीक है, और सेकंड है मल्टीप्लिकेशन रूल। चलें मल्टीप्लिकेशन रूल, एडिशन रूल में क्या आएगा, जब आपके पास आपको गिवन हो कि ए और बी, ठीक है, आपने प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है ए और बी की, ए और बी, तो उसमें आपके पास आएगा एडिशन रूल। और अगर आपको गिवन हो कि आपने फाइंड करनी है ए एंड बी, तो आपके पास आएगा मल्टीप्लिकेशन रूल। किस तरह, देखिए बच्चे, हमारे पास है जी, लेट कर लेते हैं कि दो स्टूडेंट्स हैं हमारे पास, ठीक है, ए और दूसरा क्या है बी, ठीक है। पास होने की प्रोबेबिलिटी हमने ए की भी फाइंड करनी है और बी की भी। अगर हो कि find the probability of A और बी, मतलब ए और बी की प्रोबेबिलिटी हमने फाइंड करनी है, तो क्या करेंगे हमारे, हम कौन सा रूल लगाएंगे, प्लस वाला रूल लगाएंगे। प्लस वाला रूल क्या है, ठीक है, यहाँ पे आप चलें स्टार्ट करते हैं। नंबर वन है एडिशन रूल। इसमें क्या है, इसकी पहचान क्या है, आपको कैसे पता चलेगा कि आपने कौन सा रूल लगाना है। तो अगर तो और आ जाता है ना क्वेश्चन में कि ए और बी आपने फाइंड करना है, तो फिर इसका मतलब ये है कि आपने क्या करना है, एडिशन रूल लगाना है।
तो चलें एडिशन रूल लगाते हैं। यहाँ पे एक चीज़ और मैं बता दूँ आप लोगों को, जो हमने अभी स्टार्ट में एक दो एग्जांपल्स किए हैं, ठीक है, बिल्कुल सिंपल है, उसमें कुछ भी नहीं है। लेकिन अब जैसे जैसे हम थोड़ा सा आगे चलते जाएंगे तो उसमें क्या होगा कि थोड़ा सा मुश्किल काम आएगा, लेकिन उसके लिए ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इजी है वो, कुछ भी नहीं है, सिंपल। उसमें हमने क्या करने हैं, रूल्स याद रखने हैं। रूल्स अगर आप लोगों को याद होंगे तो आप लोग अच्छे से काम कर सकेंगे, ठीक है, और अगर नहीं याद होंगे तो फिर मुश्किल है। अब ए और बी है ना, ठीक है, तो यहाँ पे कौन सा रूल लगेगा, सॉरी प्रोबेबिलिटी ऑफ, ठीक है, इवेंट्स की बात हो रही है, ए का इवेंट्स बी का इवेंट्स, ठीक है। यहाँ पे आप पहले फार्मूला लिखें, जो रूल है वो लिखें, E one union E two, ठीक है, इक्वल में क्या आएगा आपके पास, probability of E one plus addition rule, ठीक है, ये है addition rule, probability of E two. Clear हो गया। हमने क्या फाइंड करना है, इसकी प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है। कैसे करेंगे, सिंपल पुट कर दें इसमें प्रोबेबिलिटी ऑफ ए और बी, और यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, probability of A plus probability of B. तो सिंपल आपने ए की प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है, बी की करनी है, और दोनों को क्या करना है, प्लस कर देना है, ठीक है। ये है आपके पास एडिशन रूल। अब यहाँ पे देखें बच्चे, नेक्स्ट हमने क्या किया था, मल्टीप्लिकेशन रूल। मैं फुल इसको क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाऊंगी, ठीक है, लेकिन अभी बस थोड़ा थोड़ा सा करते हैं काम, सिर्फ रूल्स समझ लेते हैं और फिर चलेंगे सॉल्यूशंस की तरफ, ठीक है। मल्टीप्लिकेशन रूल्स में कैसे आएगा, मैंने आपको बताया है कि ए एंड बी होगा तो आपके पास कौन सा रूल लगेगा, मल्टीप्लिकेशन रूल लिख लेते हैं, ठीक है, उसको भी लिख लेते हैं, जो मल्टीप्लिकेशन रूल है हमारे पास हम उसको भी लिखते हैं। कैसे आएगा, अच्छा चलें, ए एंड बी है ना, अगर तो और होगा तो मतलब <clears throat> यूनियन होगा, एंड होगा तो मतलब इंटरसेक्शन होगा। बस सिंपल जिधर जिधर यूनियन आ रहे हैं हम वहाँ पे पुट कर लेते हैं probability of event one intersection event two, ठीक है, इंटरसेक्शन है तो यहाँ पे क्या लगेगा, प्रोबेबिलिटी of event one multiply, ठीक है, प्रोबेबिलिटी ऑफ चलो इवेंट टू, ठीक हो गया। नेक्स्ट यहाँ पे अब पुट करते हैं अपनी जो वैल्यूज़ हैं जिनकी प्रोबेबिलिटी हमने फाइंड करनी है, that is A and B, A intersection B, और यहाँ पे आपके पास आ जाएगा probability of A multiply probability of B. तो सिंपल ये दो रूल्स हैं जो बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं, बहुत ज़्यादा। तो ये रूल्स अगर आपको समझ में आ जाते हैं तो आप आराम से बाकी भी काम कर सकेंगे, ठीक है। होप सो आपको आज के लेक्चर में कोई इशू नहीं हुआ होगा, हमने कुछ भी नहीं सीखा, सिर्फ सिर्फ हमने यहाँ इसमें क्या किया है कि प्रोबेबिलिटी किसी भी इवेंट की अगर हमने प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है तो हमने क्या किया है, सबसे पहले उसका फार्मूला लिख लिया है और उसके बाद हमने टाइप्स ऑफ इवेंट्स पढ़ी हैं, इसमें कितने किस्म के इवेंट्स होते हैं। उसके बाद एक एक एग्जांपल्स, बस सिंपल सी एग्जांपल थी और वो इवेंट्स टाइप जो थी वो भी क्लियर हो गई। उसके बाद दो रूल्स आज हमने पढ़े हैं, एडिशन रूल, मल्टीप्लिकेशन रूल, और उसको मैंने आपकी एक ट्रिक समझ लें आप, उसको मैंने बता दी है कि अगर तो किसी भी क्वेश्चन में आ जाता है कि find the probability of this और दिस, तो आपने क्या करना है कि आपने एडिशन रूल लगाना है, और अगर आ जाता है find the probability of this and this, तो आपने क्या करना है, मल्टीप्लिकेशन रूल लगा देना है। अब इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में इन दोनों रूल्स को लेंगे और एक एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन जो आपकी बुक में है, असेसमेंट, सेल्फ असेसमेंट हैं, हम वहाँ से क्वेश्चन उठाएंगे, वो वाले सॉल्व करेंगे ताकि आपकी एक्सरसाइजेज भी साथ में कवर होती जाएं। तो अभी नहीं मुझे इजाज़त, लेकिन अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को कर दें सब्सक्राइब, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें, वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और कमेंट ज़रूर करें। और नेक्स्ट क्लासेस लेने के लिए ज़रूरी है कि आपको फिर चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, बिकॉज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन नहीं करेंगे तो आपको कैसे पता चलेगा कि लेक्चर नंबर टू अपलोड हुआ है या नहीं। अभी नहीं मुझे इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। खुदा हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।